हेलो पेरेंट्स, क्या आप प्लानिंग कर रहे हैं? यदि आप प्लानिंग कर रहे हैं, तो यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाले हैं, क्योंकि इस तीसरे सब्ताह के दोरान आपका फर्टिलाइजेशन होने वाला है, आपका फर्टिलाइजेशन फेल ना ह आपकी प्रेगनेंसी जल्द ही रुक जाए इसलिए कुछ महत्व पुल्ण बाते जो आपको जरुर ध्यान में रखनी ही तो यदि आप प्लानिंग कर रहे हैं तो यह वीडियो आपको सांती से ध्यान से दो बार नहीं तीन बार सुनना है ताकि आपकी प्रेगनेंसी जल्द ह रुक जाए और वह भी healthy, happy और वह भी दिव्य शिशु को पाने है तू केसे अपनी pregnancy को सही तरीके से प्लान करें वह भी आपको यह वीडियो में चानने को मिलेगा तीसरे सब्ताह में आपको पता नहीं होता कि आप गर्व धारन करने वाली है इसलिए पिरियेट के पहले दिन से ही आपको अपना पहला सब्ताह की गिंती करनी है इस तरीके से दूशरा और तीसरे सब्ताह को भी अपना planning phase कहना है दूसरे सब्ताह का end और तीसरे सब्ताह के शरुवात में आपका egg sperm से fertilization होता है यानि आपका गर्व रुक जाता है जिसे zygote कहा जाता है तीसरे विक के दोरान fertilized egg थोड़े ही दिनों में uterus तक पहुचता है यानि फेलोपियन ट्यूब से वह धीरे धीरे गर्वा से तक जाता है इस तीसरे महत्वपुर्ण सब्ताह के दोरान यह अंडान गर्वा से में स्थापित हो जाता है और यह zygote एक में से दो, दो में से चार, चार में से आठ वेसे ही multiple times divide होता जाता है यह zygote uterus तक पहुचते पहुचते 100 से भी ज्यादा कोसिकाये जूर कर एक गेंद सा आकार ले लेती है जिससे हम blastosis कहते हैं उसकी size बहुत ही छोटी होती है लेकिन बच्चे का development की process जो होती है वह दो गुना होती है वह जल्दी होने लगती है तब आपकी औरी से estrogen और position नाम की दो pregnancy hormone release करती है यह hormone uterus में जाके बच्चे को protect करती है उसके विकास में मदद करती है यह hormone release होने के कारण होने वाली माता को कुछ लक्षन भी दिखाई देती है जैसे की मुह में कुछ अजीब सा स्वाद महसूस हो सकता है उल्टी और मतली जैसा महसूस होता है लगातार पेशाब आना हमेशा ठका हुआ महसूस करना शरील का तापमान अधिक होना यह सभी लक्षन प्री मैंस्ट्रियल जैसे हो शकती है स्यादा कुछ फर्क नहीं होता किसी को पता चलता है तो किसी को नहीं पता चलता सभी महिलावों में अलग-अलग लक्षन दिखाई देते है वह ब्लास्टोसिस युट्रिस तक कहुचेगा तब उसको बहुत सारे न्यूट्रिशन की सरुरत पड़ेगी वही न्यूट्रिशन ब्लड सर्कूलेशन थ्रू उसी को मिलेगा तो मधर को अभी से मेंटिली और फीजिकली प्रिपेड होना बहुत सरुरी है सबसे पहली और सरुरी बात आपको चीनता मुक्ती रहना है तनाव यूक्ती रहने से सरीर कोटीशाल नामक स्ट्रेश होर्मोन रिलिश करता है जो सिशु के विकास में बाधार डाल सकता है प्रेगनेंसी से पहली तिमाही में स्ट्रेस लेने से कुछ महिलाव में गर्भपात की आशंका भी होती है इसलिए आपको सिर्फ आपके होने वाले बज्चे के लिए आपको जल्दी प्रेगनेंसी रह जाए उसके लिए खोश रहना है पूरे दिन आक्टिविटी करना है ध्यान योग और प्रानायम भी करना है नित्य प्रार्थना करनी है गर्भ प्रार्थना करनी है गर्भ शमवाद specially गर्भ समवाद करना ही करना ही यह सोच कर कि आप प्रेगनेंट है बेबी आपके गर्भ में है तब आपके सरीर के होर्मोन उसी हिसाब से बनेंगे आपकी बज्चे को वह जल्दी एकसैप्ट कर लेंगे आपकी pregnancy का result जल्दी आपको मिल जाएगा Pregnancy week के अनुशार गर्भ संवाद आप वेदिक गर्भ संसकार एप में सुन सकती है जो आपके शरीर में positive hormone release करेंगे आपको गर्भावस्था का पहला महिना यानि period के पहले दिन से week 1 काउंट करना है दिन अनुशार follow करना है एसा करने से आपके शरीर में वैस hormone release होंगे और आप जल्दी ही गर्भ धारन कर लेगी लिंक डिस्क्रिप्शन में है अभी जाके डाउनलोड करें वेदिक गर्भ संसकार एप इस application में basic course में pregnancy planning में क्या करना है गर्भा वस्था के दोरान क्या करना है गर्भ संवाद, गर्भ प्रार्थना, गर्भ स्तूती, गर्भ संसकार, music, गीत, संगित सब कुछ free में आपको सुनने को मिलेगा तो जरूर विजेट करें इस उपरांत आपको अपनी lifestyle को अच्छी बनानी है अच्छी lifestyle होने से सरीर में positive hormone release होंगे वह blood circulation through बच्चे तब कहुँचेगा आप जेसे विचार एवं आचार रखेंगे उसके आधार पर ही शिशुको पोशन एवं होर्मन प्राप्त होते हैं दूसरी बात healthy diet लेना बहुत जरूरी है आप जेसा भी भूजन ग्रहन करती है वही nutrition शिशुको प्राप्त होगा यह बात आपको ध्यान में रखनी है तीसरी महत्व पुर्ण बात प्लानिंग में आपको किसी प्रकार की दवाईया ले रही है तो डोक्टर की सलाह जरूरी लेनी है चाय कोफी बंद करना है धुम्रपान तंबांकू और आलकोहॉल को बिलकुल बंद कर देना है यह बात सिर्फ होने वाली मम्मा को ही नहीं बलकी होने वाली डेडी को भी फोलो करनी है क्योंकि यह सभी बाते ब्लास्टोसिस को असर करेगी बच्चे को वहां रुकने नहीं देगा यानी प्रेगनेंसी रुकने में बाधा डालता है सो प्लीज यह सभी का आपको द्याग करना है ताकि प्रेगनेंसी आपकी जल्दी रुक जाए बुरी आदतों की वजह से प्रेगनेंसी रुक जाने के बाद भी आपका पिरियेड आजाता है आपको लगता है कि मेरी प्रेगनेंसी नहीं रुकी लेकिन यह सभी आदते आपकी प्रेगनेंसी को रुकने ही नहीं देती है इसलिए सो प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है यह सभी बातों का आपको सरूर ध्यान रखना है प्रेगनेंसी के नव महिनों में माता पिता दोनों का रोल समान होता है सिर्फ प्रेगनेंसी रुक जाने से पिता के भूमिका खत्म नहीं होती है माता के गर्भ में बेबी ग्रो होता है जब की पिता के दिमाग में इसलिए दोनों को साथ में वीक बाई वीक जो एक्टिविटी वेदिक गर्भ संसकार एप में दी गई है वह साथ में करनी है दोनों को समान भूमी का है आप दोनों को साथ में मिलकर पेरिंटिंग जरनी को गोल्डन मेमरी बनाना है फ्रेंट्स को भी सेर करना है ताकि सभी द सब्सक्राइब करें वेदिक गर्भी संसकार एप्लिकेशन को डाउनलोड करें लिंक डिस्क्रिप्शन में है अगली वीडियो विक फोर में बहुत सारी नई बाते आपको जहानने को मिलेगी तो मेरे साथ जुड़े रहिए घन्यवाद